फ्रेंड्स, आपका अपना YouTube channel the Sandesh institute में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं sarvesh Srivastava. और आज हम Reasoning का दूसरा क्लास हम लेंगे, जो कि फर्स्ट क्लास में हमने जो है Direction Test के बारे में हमने आप सभी को बताया था, जो कि उसमें फर्स्ट टाइम आपको किस टाइप्स के क्वेश्चंस उसमें आपके पूछे जाते हैं, जो कि उसको ट्रिकी मेथड से हमने आपको बताया था। और आज जो है इसका जो है सेकेंड क्लास है और क्लास को स्टार्ट करने से पहले जो है आपको हम बता दें कि यदि आप हमारे चैनल पर आप नए हैं तो आप हमारे चैनल को जो है आप सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बगल में बेल आइकन है उसको भी आप प्रेस कर लीजिए, ताकि इसी तरह की इंटरेस्टिंग और लगातार वीडियोस जो है आप तक हमेशा पहुंचती रहेगी। सो चलिए हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। इसमें हम बताते हैं सबसे पहले जो है यहाँ पर देखेंगे Direction Test में जो है आपका, जिसका हिंदी जो होता है दिशा ज्ञान परीक्षण होता है। क्योंकि इसमें थोड़ा सा हम बेसिक कुछ पॉइंट हम आपको पहले बता दें। इसमें होता क्या है कि जब आप किसी भी आप एग्जाम में आप जाते हैं एग्जाम देने के लिए, तो आपके Direction Test से रिलेटेड जो है वहाँ पर क्वेश्चंस आपको मिलते हैं। तो बहुत सारे ऐसे बच्चों में कंफ्यूजन हो जाता है जो है आपका दिशा को लेकर जो है, ठीक ना, यानी क्वेश्चन क्रिएट करने का मेथड क्या होता है कि जैसे पूछा जाता है कि यदि कोई भी जैसे आपको कोई भी व्यक्ति है, जैसे मान लीजिए कि हम श्याम ही नाम लेते हैं कि यदि श्याम जो है पूरब दिशा में जो है पाँच किलोमीटर जाता है, इसके बाद जो है लेफ्ट टर्न होता है, वहाँ से जो है पंद्रह किलोमीटर की दूरी आपको तय करता है, फिर वहाँ से आपके जो है बाएं टर्न होता है, वहाँ से पाँच किलोमीटर की दूरी तय करता है, तो अब वो किस दिशा में, इस तरह के क्वेश्चंस जो है आपको एग्जाम्स में मिल जाते हैं। तो सबसे पहले हम उसके कुछ बेसिक पॉइंट आपको हम बताएंगे उसके दिशा के बारे में, जो कि इसके आ, हमने पहले वीडियोज में हमने आपको उसके बारे में हमने डिस्कशन कर रखा है, लेकिन उसके आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा हम आपको यहाँ पर हाईलाइट आपको दिखा देते हैं। यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले जो है दिशा कितनी होती है, तो यहाँ पर जो है फोर डायरेक्शन होगा इसका। यहाँ पर देख लीजिए दिशाएं कितनी होती हैं, चार दिशाएं होती हैं, ठीक है। और ये जो होता है ये दिशा हो जाएगी आपकी पूरब का, ये हो जाएगा पश्चिम, ये हो जाएगा उत्तर, ये हो जाएगा दक्षिण। देख रहे हैं आप लोग, यानी कि दिशा कितनी होगी, दिशा आपकी चार ही होती है। यानी कि किसी भी जो है आप कोई भी एनुअल बुक ले लीजिए या कहीं पर भी आप करते हैं तो दिशा चार ही होगा, चार से पाँच नहीं होगा आपका, ठीक है, इतना तो फिक्स ही है। इसके बाद जो है यहाँ पर देखेंगे, ये इसको हम, ये हो जाएगा ईस्ट वेस्ट, ये नॉर्थ एंड साउथ। देख रहे हैं आपका ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन आपका हमने यहाँ बनाया गया है, जिसमें हम आपको बता दें कि यहाँ पर क्या होगा कि ये जो होगा एक यहाँ से भी तो डायरेक्शन बन सकता है, ये देखिए, देख रहे हैं ना, यानी कि ये जो है ये उत्तर हो गया, ये पूरब हो गया। तो यहाँ, यहाँ का दो बीच में क्या होगा, यहाँ भी आपकी दिशा कोई ना कोई बनेगी। इसके बाद यहाँ पर भी कोई दिशा बनेगा, ये देख लीजिए, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ भी दिशा बनेगा इसका, और यहाँ भी आपका दिशा बनेगा, ये देख लीजिए, ठीक है। तो ये तो उत्तर हो गया, ये तो पूरब हो गया। ये कौन सी दिशा बनेगी, उत्तर पूरब बनेगा। कौन सी दिशा यहाँ बनेगी, यानी कि ये इधर से पहले लेते हैं, ठीक है। ये आपका बन जाएगा उत्तर, इसके बाद पूरब हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद ये कौन सी दिशा होगी, तो इधर से आपको लेना है, इधर से आपको लेंगे, ये क्या हो जाएगा, दक्षिण पूरब हो जाएगा, ये हो जाएगा दक्षिण पूरब, ठीक है। उसी तरह से यहाँ भी बता दीजिए आप जो है, यहाँ पर कौन सी दिशा बनेगी, उत्तर पश्चिम बनेगा। ध्यान दीजिएगा, जैसे हमने यहाँ पर उत्तर पूरब बनाया था तो यहाँ पर क्या बनेगा, उत्तर पश्चिम बनेगा। यहाँ पर आपका बनेगा दिशा उत्तर पश्चिम बन जाएगा, ठीक है। इसके बाद ये कौन सी दिशा बनेगी, फिर ये नीचे की दिशा बनेगा आपका, ये बनेगा दक्षिण पश्चिम बनेगा, ये हो जाएगा यहाँ पर दक्षिण पश्चिम। देख रहे हैं ना आपका, तो ये, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये डायरेक्शन है, यानी कि ये बेसिक पॉइंट आपको समझना जरूरी होगा, ठीक है। अब इसके बाद हम आपको बता दें कि ये जो होता है ये जो देख रहे हैं आपका, ये ये जो बेस है, ये यहाँ का और यहाँ के क्या हो जाएगा, कितने डिग्री का होगा आपका, 90 डिग्री का बनेगा, ठीक है। यानी कि ये जो देख रहे हैं आपका, ये उत्तर का, ये पूरब का देख रहे हैं, ये ये कितने डिग्री का बनेगा आपका, 90 डिग्री का बनेगा। उसी तरह से जो है यहाँ भी क्या होगा, उसी तरह से जब इसको आप ऐसे लेते हैं, फिर इसको ऐसे लेते हैं, तो ये कितना आपका बन जाएगा एंगल आपका, यहाँ भी जो है 90 का बनेगा, ठीक है। फिर इसके बाद आप इसको ऐसे लेते हैं, फिर इसको ऐसे लेते हैं, तो यहाँ पर कितना बनेगा आपका जो है, यहाँ भी 90 बनेगा। फिर इसके बाद इसको ऐसे फिर ऐसे लेते हैं, तो यहाँ पर कितना बनेगा एंगल आपका, 90 डिग्री का बनेगा आपका। यानी कि देखेंगे 90 90 डिग्री का आपका है, यानी कि एक एंगल आपका 90 डिग्री का होगा। और कितने भी, कितना डायरेक्शन होता है, कितना दिशा होता है, तो फोर डायरेक्शन होता है, तो ये कितना हो जाएगा, 360 डिग्री बनता है आपका, ठीक है। यानी कि थ्री सिक्सटी डिग्री का आपका बनेगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे जब ये आपका 90 है तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये इसका हाफ जा रहा है और ये इसका हाफ जा रहा है, तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये आपकी 45 हो जाएगा और ये 45 हो जाएगा। यानी कि 90 के जब आधा जा रहा है तो वो 45 इधर हो जाएगा, 45 इधर हो जाएगा। उसी एंगल में यहाँ भी आपका ये जब ये 90 है तो यह भी आपकी 45, यह भी 45 होगा। जब ये 90 है तो ये ठीक 90 के बीचों बीच जा रहा है आपका ऐसे जो है, तो ये 45, ये 45, उसी उसी डायरेक्शन में यहाँ भी वही चीज़ें हैं यहाँ पर, तो ये 45 और ये 45 होगा आपको। यानी कहने का मतलब है कि जब आप जो है ये एंगल आपका 90 का होता है, जो बीचों बीच आपका होगा तो वो कितने का होगा, 45 डिग्री का होगा वहाँ पर, ठीक है। अब इसके बाद होता क्या है कि एग्जाम में आपसे पूछता है, यदि एग्जाम में आपसे पूछता है कि यदि आ, कोई भी व्यक्ति है, राम श्याम सीता गीता मीता, जो भी आप एनी कोई भी आप नाम ले लीजिए, तो जो आप जैसे मान लीजिए कि उसको कहा जाए कि आपको लेफ्ट टर्न कराना है, लेफ्ट जो है 15 किलोमीटर जाना है, तो लेफ्ट टर्न का मतलब है यदि कोई एंगल नहीं दिया रहेगा, यदि कोई एंगल नहीं दिया रहेगा, जैसे आपका 20 डिग्री, 35 डिग्री या 45 डिग्री इस टाइप के आपका होगा कि वो 35 डिग्री पे उसको मूव कराया जाएगा। तो यदि एंगल यदि आपका टर्न करने की यदि बात होगा और वहाँ पर एंगल नहीं दिया रहेगा तो उसको हम क्या करेंगे, 90 डिग्री पर उसको टर्न कराएंगे। ध्यान दीजिएगा, लेफ्ट टर्न होगा या राइट टर्न होगा, ठीक है। तो लेफ्ट टर्न होगा तभी भी उसको हम लोग 90 डिग्री पर टर्न कराएंगे, और इसके बाद जो जब राइट होगा तभी भी 90 डिग्री पर उसको हम टर्न कराएंगे। और बस कंडीशन ये होना चाहिए कि उसमें एंगल नहीं होना चाहिए, एंगल नहीं देना देना कंफर्म होना चाहिए कि आपका ये पैंतालीस डिग्री पर टर्न हो रहा है कि 40 डिग्री पर टर्न हो रहा है कि 25 डिग्री पर टर्न हो रहा है आपका। यदि ये डिग्री ये नहीं दिया रहेगा तो आपको समझ आपको समझना है कि 90 डिग्री पर ही उसको आपको टर्न करना है, ठीक है। इतना तो आपको समझ में आ गया होगा।
इसके बाद जो है, जैसे मान लीजिए क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि जैसे कोई भी व्यक्ति जो है पूरब दिशा की ओर जा रहा है, ठीक है, कोई भी व्यक्ति जो है पूरब दिशा की ओर जा रहा है, मतलब कि हम इधर की तरफ जा रहे हैं, तो उस व्यक्ति का जो बायां होगा किस दिशा की तरफ पड़ेगा, क्वेश्चन पूछा पूछा जाएगा आपसे जो है। यानी कोई भी व्यक्ति है, यानी कि यहाँ पर आपका ये जीरो से चलता है, पूरब की ओर जाता है, पूरब की ओर जाता है, तो उस व्यक्ति का बायां किस दिशा में होगा। तो सिंपली आपको करना क्या होगा कि माइंड में सेट कर लीजिए कि भाई पूरब इधर इधर होता है, तो चलिए हम अपना जो सर इधर की तरफ कर देते हैं, पूरब दिशा में कर देते हैं। जब पूरब दिशा में करेंगे तो बायां पूछा जा रहा है, तो बायां का मतलब लेफ्ट, ठीक है, तो लेफ्ट कौन सा दिशा पड़ रही है आपकी, उत्तर दिशा पड़ रहा है, देख रहे हैं ना, उत्तर दिशा पड़ रहा है। और वही चीजें पूछी जाएंगी कि राइट साइड में आपका मतलब कि दाहिने साइड में कौन सी दिशा पड़ रही है। तो जब हम ऐसे खड़े हैं तो ये पूरब दिशा हमारा हो गया, ठीक है, तो ये बायां साइड आपका ये उत्तर हो जाएगा, ठीक है, और इसके बाद दायां साइड क्या होगा, दायां साइड आपको क्या बनेगा, दक्षिण बनेगा। क्लियर हो गया होगा। अब इसके बाद जैसे मान लीजिए हम इसको अब टर्न कर लेते हैं हम। अब जैसे मान लीजिए कहा जाए कि मैं पश्चिम की ओर जा रहा हूँ, ठीक है, मैं पश्चिम की ओर में जा रहा हूँ, तो मेरा जो है बायां साइड जो होगा किस दिशा में पड़ेगा, तो बायां मतलब जो लेफ्ट साइड, तो लेफ्ट साइड कौन से बन रहा है आपका, दक्षिण दिशा में बनेगा, क्योंकि मैं इधर की तरफ में जा रहा हूँ, पश्चिम की तरफ में जा रहा हूँ, तो पश्चिम क्या होगा, पश्चिम में मेरा बायां क्या होगा, ये बायां है तो मेरा बायां क्या होगा, दक्षिण दिशा में होगा, और दायां कौन सी दिशा में होगी, ठीक है, दायां कौन सा होगा, उत्तर दिशा में होगा, ठीक है। तो इस टाइप में आपको वहां पर क्लियर हो, हो जाना चाहिए। जैसे मान लीजिए आपको कहा जाए कि जो आप, आप उत्तर की ओर जा रहे हैं, तो उत्तर मतलब आपको ऐसे सीधे नहीं हो जाएगा, अब तो ये उत्तर हो जाएगा। जब उत्तर हो जाएगा तो आपका बायां कौन सा हो जाएगा, हो जाएगा पश्चिम की ओर होगा, और दायां कौन सा होगा, पूरब दिशा की ओर होगा। समझ में आ रहा होगा आपको जो है, ठीक है। तो इस टाइम में जो है ऐसे जो है जब क्वेश्चन आपके सामने आएगा तो आपको अपने को जो है वहां पर रख लेना है, ठीक है, और इसके बाद उसको समझ लेना है कि मेरा बायां जो होगा किस दिशा में होगा, मेरा दायां किस दिशा में होगा, ठीक है। इतना आपको जो पूरा समझ में आ गया होगा, क्योंकि यही एक आपका बेस पॉइंट है। जब आपको ये बेस क्लियर नहीं रहेगा तो आप जो है उस टाइप के क्वेश्चन को जो है आप सॉल्व करने में प्रॉब्लम आपको होगी, ठीक है। तो ये आपने देखा, देखा कि बहुत ही सिंपली आप इसको आपने आसानी से आपने समझा। दिशा जो होती है चार होती है, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण होगा। ये आपका उत्तर पूरब की दिशा बनती है, दक्षिण पूरब का बनेगा, ये दक्षिण पश्चिम का बनेगा, ये उत्तर पश्चिम का बनेगा। समझ में आ रही बात हमारी। इसके बाद उत्तर पूरब का अपोजिट होता है दक्षिण पश्चिम, उत्तर पश्चिम का अपोजिट हो जाएगा दक्षिण पूरब, ठीक है। उसी तरह से पूरब का अपोजिट पश्चिम और उत्तर का अपोजिट दक्षिण। सूर्य किस दिशा की ओर निकलता है? तो पूरब दिशा की ओर निकलता है, तो ये पूरब हो गया, ठीक है। और अस्त किस दिशा में होता है? तो पश्चिम दिशा में होता है। क्वेश्चन पूछा, पूछा जाता है कि कोई व्यक्ति जो है जो पूरब दिशा की ओर जा रहा है, ठीक है, तो पूरब दिशा की मतलब तुरंत उसका डायरेक्शन आपको यहाँ पर उसको दिखा देंगे कि ये पूरब दिशा में जा रहा है। कोई कहा जाएगा कि पश्चिम दिशा में जा रहा है तो उसको पश्चिम की इधर की तरफ उसको, उसको आपको दिखाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है आपको समझ में आ गई होंगी आपको, ठीक है। चलिए हम आगे नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। इसके बाद जो है इतना जो है दिशा समझने के बाद जो है अब कुछ हम आपको बता दें एंगल के बारे में, क्योंकि आपके जो एंगल आपके कितने कितने पॉइंट्स पर आपके एंगल आपके बनेंगे उसके बारे में आपको हम यहाँ पर बता दें। इसके बाद इसमें आप देखेंगे कि उस एंगल में कभी-कभी होता है कि क्वेश्चंस आपके सामने एक बनता है, एक जो होता है क्लॉकवाइज होता है और एक होता है Anti clockwise. इसमें क्वेश्चंस आपके बन जाते हैं, एक आपका क्लॉकवाइज होता है और एक होता है Anti clockwise. आपका क्लॉकवाइज और Anti clockwise आपको क्या समझ में आ रहा है? क्लॉकवाइज का मतलब होता है जैसे मान लीजिए कोई घड़ी है यहाँ पर, ठीक है, कोई घड़ी है तो ये जो आप देख रहे हैं ऐसे जो है, ठीक है, ये जैसे मान लीजिए कि ये जो है ये मिनट की सुई है, ये मिनट का सुई है और ये घंटे की सुई है, है ना। तो क्लॉकवाइज का मतलब उसका क्लॉकवाइज उसकी हम बात करते हैं तो ये सुई इधर की तरफ चलेगी ना, ये सुई इधर की तरफ चलेगी, ये ये ऐसे चलेगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये क्लॉकवाइज हो जाएगा। यानी किसी भी व्यक्ति को कहा जाए कि आपको मतलब कि क्लॉकवाइज आपका मूव कराना है, तो क्लॉकवाइज मूव कराने का मतलब है कि मेरा जो है मिनट की सुई इस दिशा की तरफ चलता है, ऐसे नहीं चलेगा, ठीक है। तो ये कौन सी दिशा आपकी कौन सी डायरेक्शन होगा, क्लॉकवाइज हो जाएगा। चलिए इसको मिटा देते हैं, ठीक है। अब इसके बाद अब Anti clockwise की हम बात करते हैं। एंटी क्लॉक का मतलब ठीक उसका अपोजिट है आपका, ठीक उसका अपोजिट, यानी कि क्लॉकवाइज हम इधर से चलेंगे तो Anti clockwise क्या करेंगे, इधर से चलेंगे। ये देखिए हम आप इसको ऐसे चलेंगे, आप उल्टे क्रम में चलेंगे। जब उल्टा चलेंगे, जब ऐसे चलेंगे तो Anti clockwise हो, हो, हो जाएगा, ठीक है। तो आपका इस पर भी क्वेश्चंस आपके बनते हैं कि जो है क्लॉकवाइज आपको मूव कराना है कि Anti clockwise आपको मूव कराना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसको मैं मिटा देता हूँ।
अब यहाँ पर देखिए एक मैं सर्कल बना देता हूँ ऐसे छोटा सा, ये देखिए ये हो जाएगा और ये हो जाएगा, देख रहे हैं ना। तो ये आपका पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण, ये तो आपको हमने आपको बता ही दिया है। अब इसके बाद यहाँ पर क्या होता है कि जब ये थोड़ी सी लाइन इधर हो गई है, थोड़ी सी आप इसको इधर कर दीजिएगा, एकदम सेंटर में आना चाहिए, लाइन आपकी सेंटर में आनी चाहिए सभी लाइनें, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए कि ये हो जाएगा, एक हमारा, एक हमारा ये बनेगा, ये एक ये बनेगा और एक ये बनेगा, ठीक है। तो चलिए आपका ये आपको जब ये पूरब होता है तो यहाँ पर कितना डिग्री का बनता है, 90 का बनता है, ठीक है। अब इसके बाद जो है मैंने बताया कि ये जो 90 का होता है तो जब ये आपकी जो दिशा यहाँ बनती है तो इसका हाफ हाफ डिवाइड हो रहा है ना, जब हाफ डिवाइड हो रहा है तो ये 45 ये 45 होगा, ठीक है। यानी कि ये 45 और ये 45 होगा तभी तो यहाँ जाकर जो है आपका इसका ये ऐड हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। यानी कि तभी नहीं यहाँ पर आपका 180 होगा, 180 यहाँ पर होगा। तो ये आप क्या करेंगे 90, ठीक है, 90 को यहाँ पर क्या करेंगे आपको 45 आप ऐड करेंगे, क्योंकि इसका हाफ आपको डिवाइड हो रहा है तो 45 आप ऐड करेंगे तो आपको कितना हो जाएगा, 45 करेंगे तो 135 डिग्री होगा। जैसे आप यहाँ पर 90 हो जाएगा और 45 आप ऐड करिएगा तो 135 होगा ना, तो यहाँ पर 135 हो जाएगा। जब आप 135 आप जो है ऐड कर दिए तो फिर इसकी कितनी दूरी हो जाएगी आपकी, फिर आपका 45 अंश आपका है, 45 डिग्री है, तो 135 में आप क्या करेंगे 45 ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पर आपका 180 हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर 180 हो जाएगा, ठीक। इसके बाद फिर यहाँ पर पुनः आप क्या करेंगे, पुनः आप उसको ऐड करेंगे, ठीक है। तो जब आप ऐड करेंगे तो ये यहाँ की दूरी कितनी बन जाएगी आपकी जो है, ठीक है, यानी कि आप 180 में आपका 45 आप ऐड कर दीजिए तुरंत आपका, ठीक है, यहाँ बन जाएगा आपका 225 का बन जा रहा है, ठीक है, यहाँ पर 225 का बन जा रहा है। और यहाँ पर क्या होगा, पुनः आप इसकी दूरी आपको फाइंड करनी होगी, तो 225 में क्या करेंगे, फिर 45 आप ऐड करेंगे, 45 ऐड कर दे, ऐड कर दीजिए, ये हो जाएगा आपका 10 4 2 6 हो जाएगा, सिक्स एक्स सेवन टू, यानी कि दो सौ सत्तर हो गया यहाँ पर आपका, देख रहे हैं ना, यहाँ पर दो सौ सत्तर हो गया। तो ये, ये इस तरह से डायरेक्शन आपका यहाँ पर हम इसको निकालते हम गए यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद जब दो सौ सत्तर हो जाएगा तो फिर यहाँ की कितनी दूरी हो जाएगी, फिर इसमें पैंतालीस ऐड करेंगे, जब ये निकल जाएगा तो फिर आप पैंतालीस ऐड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया, दो सौ सत्तर हो गया आपका। दो सौ सत्तर आप क्या करेंगे, पुनः आप दो सौ सत्तर में आप क्या करेंगे, पुनः आप फोर्टी फाइव पुनः आप ऐड कर दीजिए, और इसके बाद कितना हो गया आपका, तीन सौ पंद्रह हो गया। जब तीन सौ पंद्रह में आप क्या करेंगे, पुनः आप फोर्टी फाइव ऐड कर दीजिए, ये हो जाएगा जो जीरो फोर एक फाइव एक सिक्स और थ्री, मतलब कि थ्री सिक्सटी हो गया आपका। ये देख लीजिए, ये थ्री सिक्सटी हो जाएगा और ये जो होगा आपका ये पैंतालीस हो जाएगा, तभी ना आपका ये पैंतालीस, पैंतालीस और पैंतालीस, तभी ना नब्बे यहाँ पर होगा, ठीक है। तो ये देख रहे हैं आपका ये क्रम आपका कैसे आपका चलता गया, ninety, one thirty five, one eighty, twenty five, twenty seven, third, three hundred fifteen, three sixty आपका ये, ये कौन सा पोजीशन था आपका, ये, ये जो क्लॉकवाइज पोजीशन था आपका। यहाँ आप देखेंगे ये कौन सी पोजीशन था, ये क्लॉकवाइज था, ठीक है। तो ऐसे जो है यदि आपके आ, मतलब कि क्वेश्चंस में दिया जाएगा कि जो एक सौ पैंतीस अंश जो है आपका वो मूव होता है, एक सौ अस्सी अंश मूव होता है, दो सौ पच्चीस अंश मूव होता है, तो उसी के हिसाब से आपको उसको हमें मूव कराना होगा आपको ग्राफ में, क्योंकि जब तक आप उसको जैसे जैसे आप क्वेश्चन कहेगा उसी के अनुसार उसको हम लोग आंसर हम लोग उसको देंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें ऐसे होंगी। इसके बाद सेम चीज़ें आपकी सेम पॉइंट आपका होता है कि जैसे मान लीजिए कि ये आपका ये तो क्लॉकवाइज हो गया और उसी तरीके में आपके जो है एंटी क्लॉकवाइज होगा आपका। एंटी क्लॉकवाइज का मतलब ठीक उसका अपोजिट साइड हो जाएगा। अपोजिट साइड का मतलब जैसे मान ली, मान लीजिए कि यहाँ पर जो है ये ऐसे हो जाएगा, ये ऐसे, फिर ऐसे, फिर इसको हम ऐसे कर देते हैं, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे यहाँ पर कि आ, ये जो क्लॉकवाइज था तो ये 90 इधर से चालू हुआ है, तो अब 90 अब कहाँ से चालू होगा आपका, यहाँ से चालू होगा, ठीक है। इसके बाद ये कितना हो जाएगा, 135 हो जाएगा, ये 180 हो जाएगा, ठीक है, ये 225 हो जाएगा, सॉरी हाँ ठीक है। आ, इसके बाद यहाँ पर 270 हो जाएगा, फिर इसके बाद 315 हो जाएगा और यहाँ पर आपको हो जाएगा 360 हो जाएगा। ये देख रहे हैं आपका, ठीक है। जब 360 हो जाएगा तो ये 45 आपको होगा, तभी ना 45 45 90 डिग्री होगा आपका। तो ये देखेंगे ये था आपका जो है ये क्लॉकवाइज था, ये जो है ये जो था ये clock Wise था, और ये जो डायरेक्शन था आपका वो anti clock, anti clock wise था आपका जो है। देख रहे हैं ना, ये फिगर आपकी जो clock Wise मूवमेंट है ये होगा anti clock wise. Clock wise मतलब जैसे घड़ी है, ठीक है, आप ऐसे ऐसे मूव होती है आपकी जो है, ठीक है, और ये जो होगा Anti clock Wise में इसको ऐसे इसको हम लोग मूव कराएंगे आपको जो है। तो ये जो होगा ये बेसिक पॉइंट होगा, और ये जो है जब तक आप इस सब पॉइंट को आप जब तक इसको समझेंगे नहीं तब तक जो है आप Direction Test का दिशा का क्वेश्चन सॉल्व करने में आपको प्रॉब्लम होगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है आप सभी लोगों को बहुत ही आपको सिंपली आपको समझ में आ गया होगा। और यदि कोई डाउट होता है, यदि कोई कन्फ्यूजन होता है तो आप जो है कमेंट सेक्शन में जाकर जो है आप वहाँ से जो है कमेंट करेंगे, तो जो भी आप क्वेश्चन पूछेंगे उस क्वेश्चन का आंसर जो है हम आपको जो है दे देंगे वहाँ पर। अब इसका जो होगा नेक्स्ट पार्ट जो है, मतलब कि इसका थर्ड पार्ट में हम आपको क्वेश्चन हम, अ, इसमें का कराएंगे आपका। तब तक जो है यदि आप हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। अब हम किसी दूसरे video में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।